यशाया भविश वक्ता की पुस्तक अध्याय एक यशायाह अध्याय एक आमोस के पुत्र यशाया का दर्शन जिसको उसने यहुदा और यरुश्लेम के विशे में उज्जियह, योताम, आहाज और हिच्किया नाम यहुदा के राजाओ के दिरों में पाया। हे स्वर्ग सुन और हे पुत्वी कान लगा क्योंकि यहुदा कहता है कि मैंने बाल बच्चों का पालन पोर्शन किया और उनको बढ़ाया भी और उनने मुझसे बलवा किया। बैल तो अपने मालिक को और गधा अपने स्वामी की चर्णी को पहचानता है। परंतु इसरायल मुझे नहीं जानता और मेरी प्रजा सोच विचार नहीं करती। हाई यह जाती पाप से कैसी भरी है। यह समाज अधर्म से कैसा लदा हुआ है। इस वंशे के लोग कैसे कुकरमी है। और यह लड़के वाले कैसे बिगड़े हुए है। उन्होंने यहवा को छोड़ दिया। और इसरायल के पवितर को तुछ जाना है। वे पराय बनकर प तुम्हारा सिर गहाव से भर गया। और तुम्हारा रधय दुखसे भरा है। नक से शिर्क तक कहीं कुझ भी आरग्जता नहीं। चोट और कोड़े की मार के चिन्ञ और सड़े हुए गहाव है। जो न दबाए गया न बांते के न त्यर लगाकर नर्माए गयये है। तु हमारे देखते ही निगल रहे हैं। वह परदेशियों से नाश किये हुए देश के समान उजड़ा है। और सियोन की बेटी छोड़ दी गई है। दाक की बारी में भी जोपड़ी वा ककड़ी के खेत में भी छपड़िया घेरे हुए नगर के समान अकेली खड़ी है। यदी सिनाओं का परमिष्वर यहुआ हमारे थोड़े से लोगों को न बचा रखता तो हम सदोम के समान हो जाते और अमोरा के समान ठहरते। हे सदोम के नयायों यहुआ का वचन सुनों छे अमोरा की प्रजा हमारे परमिष्वर की शिक्षा पर कान लगा। योहवा यह कहता है कि तुम्हारे बहुत से मेलबली मेरे किसी काम के है। मैं तो मेंधों के होमबलियों से और पले हुए पश्यों की चर्वी से अगा गया हूँ। मैं बच्छोडों वा भेड के बच्छों का वा बक्रों के लोहों से प्रसन नहीं होता। तुम जो अपने मुह मुझे दिखाने के लिए आते और मेरे आंगनों को पाउं से राउंते हो यह तुम से कौन चाहता है। व्यर्थ अन्नबली फिर से मतलाओ। धुप से मुझे गुरुना है। नए चांद और विश्राम दिन का मानना और सभाओं का प्रचार करना यह मु से सहा नहीं जाता। तुम्हारे नए चांदो और नियत परवो के मानने से मैं जी से बैर रखता हूं। वे सब मुझे बोज जान पड़ते हैं। मैं उनको सहते सहते उकता गया हूं। जब तुम मेरी और हाथ फैला आते तब मैं तुम से मुख फेर लूँगा। तुम कित अपने को धोकर पवित्र करो, मेरी आँखों के सामने से अपने बुरे कामों को दूर करो। भुविषे में बुराई करना छोड़ दो, भराई करना सीखो, यतन से न्याय करो, उपद्रवी को सुधारो, आनात का न्याय चुकाओ, विधवा का मुकद्दमा लडो। यहवा कहता है कि आओ हम आपस में वाद विवाद करें अपने पाप चाहे लाल रंग के हो तो भी वे हिम की नाई उजले हो जाएगे और चाहे अरगवानी रंग के हो तो भी वे उनके समान श्वेत हो जाएंगे यदि तुम प्रसन होकर मेरी मानो तो इस देश के उत्तम उत्तम पदा ठखाओगे और यदि तुम न मानोगे और बलवा करोगे तो तलवार से मारे जाओगे यहवा का यही वचन है जो नगरी सती थी सो क्योंकर विविचारनी हो गई वह नैसे भरी थी और धर मही उसमें पा पानी हो गई है तेरे दाखमदु में पानी मिल गया है तेरे हाकिम हटीले और चोरों से मिले है वे सब के सब धूस खाने वाले और भेट के लालची है और न तो वे अनात का नयाय करते और न विद्वा का मुकदमा अपने पास आने देते है इस कारण प्रभु सिनाओ के य हुआ इस्राइल की शक्ति मान कि यह वानी हैं कि सुनो मैं अपने शत्रों को दूर करके शांती पाऊंगा और अपने बैरियों से पल्टा लोंगा और मैं तुझ पर फिर हाथ बढ़ा कर तेरा धातु का मैल पूरी रीती से भस्म करूंगा और तेरा रांग पूरी रीती से द नयाई और आदी काल के समान मंत्री फिर नियुक्त करूँगा। उसके बाद तु धर्मपुरी और सतीनगरी कहलाएगी। और सियोन नयाई के द्वारा और जो उसमें फिरेंगे वे धर्म के द्वारा छुड़ा दिये जाएगी। परंतु बलवाईयों और पापियों का एक स रंग नाश होगा। और जिन्होंने परमिश्वर यहवा को त्याग दिया है उनका अंत हो जाएगा। और जिस बांच ब्रुक्षों ने तुझसे पिती रखते थे उनसे वे लजजित होंगे। जिन बारियों से तुम प्रसंद रहते थे उनके कारण तुमारे मुह काले हो क्योंकि तुम पत्ते मुर्जाय होए बांच ब्रुक्षों के और बिना जलकी बारी किसमान हो जाओगे। और बलवान तो सन और उसका काम चिंगारी बनेगा। इस कारण वे दोनों एक साथ जलेंगे और कोई बुजहने वाला न होगा।